नमस्कार दोस्तों, आज फिर आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको बता दें कि 1 November 2023 तक का पेंशन लाभार्थियों के लिए मौका है, जिसके अंतर्गत वह अपना एक दस्तावेज बनवा सकते हैं। यानी कि हाल ही में समाज कल्याण विभाग की तरफ से आदेश जारी किए गए हैं, जिसके बिना अब पेंशन लाभार्थियों को पेंशन नहीं दी जाएगी। जी हां, एक दस्तावेज को अनिवार्य कर दिया है। जो भी पेंशन लाभार्थी यह दस्तावेज नहीं बनवाता है उनकी पेंशन बंद कर दी जाएगी, उन्हें पेंशन का लाभ नहीं मिलेगा। तो आपको यह दस्तावेज कैसे बनवाना है, यह दस्तावेज बनवाने के लिए आपको कौन से दस्तावेज चाहिए होंगे, साथ ही साथ आप इस दस्तावेज को कहां पर बनवा सकते हैं और यह दस्तावेज आपका कब तक बन जाएगा उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो अगर आप एक पेंशन लाभार्थी हैं और आने वाली पेंशन का भी इंतजार कर रहे हैं तो उसके बारे में भी बताया जाएगा। तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। अगर पेंशन लाभार्थी समय रहते यह कार्य नहीं करते हैं तो फिर उनको बाद में पछताना भी पड़ सकता है। जी हाँ, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। समाज कल्याण विभाग की तरफ से पेंशन धारकों के लिए एक बड़ी खबर जरूरी निकल कर आ रही है। बड़ी खबर और लाभार्थियों के लिए यह जरूरी खबर भी है। देखिए, जिसके अंतर्गत पेंशन लाभार्थियों को अब एक दस्तावेज बनवाना बहुत ही ज़रूरी हो चुका है। हालांकि हमने इसके बारे में आपको पहले बताया था, लेकिन अभी हाल ही में भी सरकार की तरफ से यह आदेश जारी किया गया है। यह आदेश इसलिए जारी किया गया है अभी क्योंकि पेंशन लाभार्थियों को जल्द ही पेंशन का लाभ मिलने वाला है और सरकार का मकसद है कि जो पेंशन आने वाली है वह सही पेंशन लाभार्थी तक पहुंचाई जाए। अगर सही पेंशन लाभार्थी या दस्तावेज नहीं बनवाते हैं तो उन तक भी पेंशन का लाभ नहीं पहुंचेगा। इसलिए जितनी जल्दी हो सके पेंशन लाभार्थी यह दस्तावेज बनवा ले। अब कौन सा दस्तावेज बनवाना है, चलिए उसके बारे में हम आपको बताएंगे। उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको दे देते हैं। देखिए, इस दस्तावेज के बिना पेंशन का लाभ नहीं मिलेगा और पेंशन बंद हो जाएगी। 1 November 2023 तक पेंशन लाभार्थियों को यह कार्य कराना बहुत ही जरूरी है। हालांकि पेंशन लाभार्थी अपनी पेंशन को लेकर इंतजार भी कर रहे हैं, जिसके बारे में हम आपको बताएंगे, चाहे आप किसी भी जिले के क्यों ना रहने वाले हो। आपका कौन सा राज्य है, आप किस जिले में रहते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर अपने राज्य का नाम बता सकते हैं, अपने जिले का नाम बता सकते हैं, क्योंकि सरकार की तरफ से जिले वाइज भी पेंशन को जारी किया जाता है।
लेकिन दोस्तों, जो pension का इंतजार किया जा रहा है वह अब समाप्त होने जा रहा है, चाहे वह बुजुर्ग pension लाभार्थी हो, दिव्यांग पेंशनर हो या फिर विधवा पेंशनर हो, सभी की pension का पैसा, लाभार्थियों की pension का पैसा जो है वह सरकार बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने जा रही है। देखिए, समाज कल्याण विभाग की तरफ से जो लाभ दिया जाता है वह सीधा बैंक अकाउंट में दिया जाता है और अब से pension का पैसा जारी करने का जो नियम है वह भी बदला जा रहा है। जी हाँ, अब की बार जो लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में पैसा जारी किया जाएगा वह आधार कार्ड के जरिए पैसा जारी किया जाएगा। अगर आपने अपनी pension में आधार कार्ड लिंक करा रखा है, आपने आधार प्रमाणीकरण करा रखा है तो ही आपके पास pension का पैसा आएगा, क्योंकि अब की बार जो पैसा आने वाला है वह डायरेक्ट अकाउंट में नहीं ट्रांसफर किया जाएगा, बल्कि आपके आधार नंबर के जरिए पैसा ट्रांसफर किया जाएगा। तो वह आप पर निर्भर करता है कि आप pension लेना चाहते हैं या फिर नहीं। अगर आप लेना चाहते हैं pension को तो आपको आधार प्रमाणीकरण कराना बहुत ही ज़रूरी है। अब दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि pension नियमों में कई बड़े बदलाव सरकार की तरफ से किए गए हैं, जिसमें तो हम हमने आपको वह जानकारी दे ही दी है कि जो बुजुर्ग pension लाभार्थी है आधार प्रमाणीकरण जरूर कराएँ। हालांकि यह pension सभी pension लाभार्थियों को आधार प्रमाणीकरण कराना है, लेकिन जो बुजुर्ग pension लाभार्थी हैं उनका जो आधार प्रमाणीकरण कराया जा रहा है वह बायोमेट्रिक के जरिए कराया जा रहा है और यह कार्य आप बैंक में जाकर भी करा सकते हैं। बैंक में जाकर आप बायोमेट्रिक के जरिए आधार प्रमाणीकरण करा सकते हैं जो बुजुर्ग pension लाभार्थी हैं। और जो बाकी के pension लाभार्थी हैं, विधवा pension लाभार्थी, दिव्यांग pension लाभार्थी, वह किसी भी जनसेवा सीएससी केंद्र पर जाकर अपना आधार प्रमाणीकरण करा सकते हैं। अब बात करते हैं कि जो pension लाभार्थी हैं उन्हें कौन सा दस्तावेज बनवाना होगा। देखिए, अगर आपने वह दस्तावेज पहले ही बनवा लिया है तो बहुत अच्छी बात है, आपको pension मिलेगी। लेकिन अगर आप में से कुछ व्यक्ति ऐसे हैं जिन्होंने वह दस्तावेज नहीं बनवाया है तो आपको pension का लाभ नहीं मिलेगा। अब कौन सा दस्तावेज बनवाना है वह भी आप यहाँ पर जान लीजिए। देखिए, दिव्यांग pension लाभार्थियों के लिए सरकार की तरफ से सबसे बड़ी खबर जारी की गई है। हालांकि यह पहले भी जारी की गई थी, लेकिन एक बार फिर से जारी कर दी है क्योंकि सरकार चाहती है कि सभी व्यक्तियों को pension मिले जो भी पात्र है। अब देखिए देखिए दोस्तों, जो दिव्यांग व्यक्ति है, जिन दिव्यांग लोग हैं, अब उन सभी को राशन कार्ड के लिए अनिवार्य कर दिया है, यानी कि उन्हें राशन कार्ड बनवाना बहुत ही ज़रूरी है। जिन pension लाभार्थियों के लिए, जिन दिव्यांगों के पास राशन कार्ड नहीं है, वह pension का लाभ नहीं ले पाएंगे। क्योंकि दोस्तों, आपको सरकार की तरफ से फ्री राशन भी दिया जाएगा और साथ ही साथ pension भी सरकार की तरफ से आपको दी जाएगी।
तो इसलिए अब से आपको ये दस्तावेज बनवाना बहुत ही ज़रूरी कर दिया है। भले ही आपके ज़िले में, आपके राज्य में राशन कार्ड की लिमिट पूरी हो चुकी हो, उसके बावजूद भी आपका राशन कार्ड बना जाएगा, आप अपने राशन कार्ड को बनवा सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो दिव्यांग व्यक्ति हैं उन्हीं को यह कार्य कराना बहुत ही ज़रूरी, बहुत ही अनिवार्य कर दिया है। देखिए, समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से सभी दिव्यांग व्यक्तियों की pension अभी हाल ही में बंद की हुई है, जिसके साथ इनके जिन व्यक्तियों के पास राशन कार्ड नहीं है उन सभी की pension को बंद कर रखा है, जिन्हें जल्द से जल्द अपना राशन कार्ड बनवाना होगा। साथ ही अधिकारियों को भी सरकार की तरफ से आदेश दिए गए हैं कि किसी व्यक्ति का राशन कार्ड बने या ना बने, लेकिन जो दिव्यांग व्यक्ति है उनका राशन कार्ड बना जाए। अब जो दोस्तों काफ़ी दिव्यांग ऐसे हैं जो हमारे समीप ही हैं, तो उन्होंने भी अपना राशन कार्ड बनाया है। हालांकि जो अदर व्यक्ति है उन्हें राशन कार्ड बनवाने के लिए मना कर दिया है, क्योंकि ज़िले में राशन कार्ड की लिमिट पूरी हो चुकी है। लेकिन उसके बावजूद भी अधिकारियों का कहना है कि सरकार की तरफ से हमें आदेश जारी किए गए हैं, जिसके अंतर्गत दिव्यांग व्यक्तियों का राशन कार्ड बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर आप अपनी pension को लेना चाहते हैं और फ्री में राशन कार्ड, फ्री में राशन भी लेना चाहते हैं, तो आपको राशन कार्ड बनवाना बहुत ज़रूरी है। आप बता दें कि अगर राशन कार्ड की बात की जाए तो राशन कार्ड बनकर 15 से 20 दिन के अंदर तैयार हो जाएगा, आपको मिल भी जाएगा। तो ये थे आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी और वह दस्तावेज है आपका राशन कार्ड। दिव्यांग व्यक्ति अपना राशन कार्ड जरूर बनवा ले। साथ ही आपकी जो pension है वह कब आने वाली है उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। देखिए, मिली जानकारी के अनुसार लाभार्थियों को जो pension मिलने वाली है वह नवंबर के पहले सप्ताह में भी ट्रांसफ़र की जा सकती है। लाभार्थियों को pension 3 महीने की आने वाली है। 3000 रुपये सरकार की तरफ से ट्रांसफ़र किए जाएंगे, सीधा बैंक अकाउंट में यह pension आने वाली है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।